सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूटूब चैनल को और दबाइए बैल आइकन ताकि आप आसके हमारी आने वाली वीडियो बढ़े ही असानी से दोस्तो हमने NDA UGC NET दिसंबर 2019 एक पेड वर्टसप ग्रूप बनाया है इस ग्रूप में हम आपको दोस्तो सिस्टमेटिक ढंग से स्टड़ी करवाएंगे इस ग्रूप में आपको हर रोस दो वीडियो मिलेगी सुभह की जो वीडियो होगी वो थेयरोटिकल होगी और स्याम की जो वीडियो होगी उसमें हम आपको most important question के बारे में बताएंगे हमारे इस ग्रूप को जोइन कीजिए और अपनी स्टड़ी अच्छे से कीजिए लिंक वीडियो डिस्क्रेप्शन बॉक्स में दिया हुआ है तो चलिए दोस्तों सबसे पहले मैं आप सभी को दिखा देता हूँ की type of definition में से आज तक कब कब question आये हैं यह देखे यह हमारा जून 2012 के अंदर question आया था और यहां पर हमने इंगलिस और हिंदी दोनों में दिया हुआ यहां पर आप देख सकते हैं उसके बाद दिसंबर 2012 के अंदर question आया था और दोस्तों यह जितने वी question है उन सभी question के बारे हम पूरे detail से पढ़ेंगे आगे वीडियो वे पहले हम देख लिते कि कब कब question आये हैं पिर zoom 2013 के अंदर question आया है type of definition में से और फिर हमरा December 2015 में question आया है और उसके बाद में अगस्त 2016 में इसमें question आया है तो अब बात करते हैं दोस्तों definition क्या होती है और इसके कितने तरह के type होते हैं डेफिनेशन करने से पहले दोस्तों हमें ये पता होना चाहिए ये जो दो ट्रमें इनके बारे में हमें पता होना चाहिए सबसे पहली ट्रम है डेफिनेंडम इसका मतलब है दोस्तों जिस ट्रम को हमें डिफाइन करना उसे हम क्या कहते हैं और जिस ट्रम को डिफाइन करके ब पता होनी चाहिए और उसके बाद दोस्तो हमारा टाइप Of Definition definition कितनी तरह की होती है Logical Reasoning के अंतर सबसे पहली जो definition आती है दोस्तों वो है हमारे पास Logical definition आती है और अगर हम Hindi में बात करें तो इसका नाम होता है कोस विश्य कि आप सम्मंद्य परिवासा भी कहा जाता है और एक बात दोस्तों मैं आपको बता दू कि अगर आपको जैसे की यूजी सिनेटिया जे रफ क्वालिफाइग करना है तो आपको इंगलिश और हिंदी में चीजे आना बहुत ज्यादा जरूरी है क्योंकि हिंदी के अंदर काफी नाम ऐसे होते हैं जो हमें कन्फ्यूज कर देते हैं हमें पता नहीं चलता है इसलिए हमें इंगलिश में भी पता होना चाहिए कि किस चीज को क्या कहते हैं और चलिए अब हम देखते हैं कि क्या मतलब है लेजिकल डेफिनेशन का ऐसी परिवासा जिसका मीनिंग डिक्सिनरी में दिया हुआ हो यानि कि ऐसी कोई भी definition जो dictionary में हो उसे हम क्या कहते हैं और इसके अंदर कुछ बाते होते हैं यह हमें ध्यान रखनी जुरूरी है कि यह या तो सही होगी या फिर गलत होगी यानि कि dictionary के अंदर दिया हुआ होगा तो उसमें पूरा हम कह सकते कि एक proof होगा या त होगी या सच होगी या जोट होगी यह चीज आपको ध्यान रखना जुरूरी है क्योंकि इसमें इसी तरीके से पूछा जाता है कि एक ऐसी definition जो या तो सही है या गलत है उसे किस तरह की definition हम कहेंगे और यहां पर इंगलिस में भी इसमें पढ़ सकते हैं और यह इसमें क्या होता है दोस्तों एक और चीज यह है ऐस परश्टता को खतम करने के उद्यसे को भी पुरा करता है यानि कि इससे क्या होता है दोस्तों यह इससे हमारा जो confusion होता है वो दूर हो जाता है हम डिक्सिनरी में देख लेते हैं इस चीज का मीनिंग है उससे हमें मोटा मोटा पता चल जाता है कि किसका क्या मतलब यानि कि काफी हद तक हमारा जो confusion हो दूर हो सकता है अब जैसे कि हमारे यह दिया है पुस्तक है पैन है चेर है और भी काफी तरह की चीज है जो डिक्सिनरी में दी हुई होती है अब यह देखे दोस्तों लेजिकल डेमिनेशन में से एक कोश से प्रिवासा कहलाती है अब देखे दोस्तों अभी यही बात हमने की थी ना कि ऐसी डेफिनेशन जिसके अंदर एस परश्टा खतम होते हैं तो उसे हम क्या कहते हैं लैजिकल डेफिनेशन कहते है और यही बात इन्होंने इस question के अंदर पूची हुई है तो इसका जो answer आप बिल्कुल असानी से question कर सकते हैं आगे देखते हैं दोस्तों आगे हमारी stipulative definition अब देखिए यह definition क्या होती है सबसे पहले हमें इसको हम हिंदी में भी देख लेते हैं हिंदी में हैं इसका मतलब सव निर्दिष्ट यानि कि ऐसी परिभासा जो हम खुद बनाते अपनी तर dictionary में ना दिया हो यानि कि ऐसी परिभासा या ऐसी ट्रम जो हमें dictionary में ना मिले और उसे हम अपने आप खुद तरी खुद बनाएं जैसे कि आज कल आपने काफी चीज देखियोगी जैसे गुड मॉर्निंग के लिए हम जी एम लिख देते हैं वाट्सप के अंदर तो उसका अगर देखोगे तो dictionary में कोई खास मतलब नहीं है लेकिन हम अपनी तरफ से यह चीज बना देते हैं और विए जैसे सेल्फी हो गया इमोजी हो गया और जैसे चैट के अंदर एफ आरेंडी फ्रेंड लिख देते हैं गुड नाइट लिख देते हैं प्लेज एटीसी इस तर प्रिभासा दोस्तों जिसका dictionary में कोई अस्तिताव नहीं है या नहीं था और इसके अंदर जो खास बात दोस्तों वो याद रखने वाली ये है इस तरह की प्रिभासा को ऐस सविकार किया जा सकता है यह हो सकती है लेकिन इसे सत्ते या ऐस सत्ते साबित नहीं कर सकते क्योंक जैसे हमने कहा कि FRND, FrND कर सकते वरी, एफ रएंडी का मतलब थोड़ी नहीं था प्रेंड, यह तो आपने ऐसे बनाई है तो इसे क्या है कि reject किया जा सकता है और इसे हम सत्ते या ऐस सत्ते साबित नहीं कर सकते हम इसे प्रूफ नहीं कर सकते कि FRND है जो friend जो friend ही मतलब इतार क्योंकि इसका जो इसका जो प्रूफ है दोस्तों वो हमें डिक्सिनरी के अंदर नहीं है अब देखिए किसी की चीज को सत्य या ए सत्य साबित करने के लिए हमारे पास दूसरा अल्टरनेटिव प्रूफ होना चाहिए तो जो हमारी ये जो होती है दोस्तों हमारी इसके अंद तरह दोस्तों वो अड़ी नए सकते और नहीं ए सकते और यही बात हमने इसके अंदर पढ़ ही थी तो दोस्तों इस तरीके से इसमें से कोशन पूछे जाते हैं और यहां पर आप इंगलिस हिंदी में पढ़ सकते और यह जो कोशन हम कर रहे ना दोस्तों यह वही कोशन है जो सोच समझ कर कुछ प्रितिकों के लिए निर्दिष्ट किया जाता वह कहलाता है इसे क्या कहेंगे सव निर्मित परिभासा यानि कि ऐसी परिभासा जैसे कुछ सोच समझ कर कुछ प्रतिकों के लिए हम डिफाइन करते तो उसे हम क्या कहते हैं सव निर्मित परिभासा कहते हैं अभी जैसे वो था ना गुड नाइट के लिए जी डी लिख देते हैं गुड नाइट तो ये हमने अपनी सहूलियत के लिए ये बनाया है और आगे दोस्तों हमारे पास आगे है प्रिशाइजिंग डेफिनेशन अब देखें ये डेफिनेशन क्या होती इसके अंदर हम देख हैं इस तरह की प्रिभासा का उदे से किसी सब्द को अच्छे से प्रिभासित करना होता है क्योंकि एक सब्द का अलग अर्थ हो सकता है जैसे कोई सरकार किसी व्यक्ति को ग्रीव कहने के लिए उसको आर्थिक मापदंड से प्रिभासित करती है अब देखिए ये जो हमारी pre-sizing definition होती इसके अंदर क्या होता है दोस्तों इसमें किसी वी चीज़ को अच्छे तरीके से define किया जाता है अब देखे दोस्तों काफी ऐसी चीज़े हैं जिनका अलग-अलग situation में अलग-अलग मतलब निकलता है अब देखे जैसे हम नॉर्मल भासा में कह देते हैं भई मैं तो यार बहुत गरीब हूं और अमीर आदम यह वह भी नॉर्मल कह देता कि मैं यार बहुत गरीब हूं लेकिन जो सरकार है सरकार अपने मापदंड के अंशार Decide करेगी कि कौन गरीब है और और कौन अमीर है तो इस坠रह की जो कोई परिभासा जिसको हम अपनी भावना में बहेकर बनाते हैं यांनि कि जिसको हम अपनी तरफ से का अलग ही रूप दे देते हैं ऐसी परिभासा को पर शिवेशीव डैफिनेशन कहते हैं या फिर विश्वासुत पादक परिभासा कहते हैं देखिए इसके अंदर हम एक एक जामपल लेके चलते हैं जैसे अभिताव बच्चन एक कलाकार है लेकिन लोग उन्हें वोलिवुड का सेहनसा कहे कर बुलाते हैं अब देखिए जो अभिताव बच्चन वो रियल माइने में क्या है एक कलाकार है ल है लेकिन लोग भावना में बहकर क्या कहेंगे सचिन टैंदुल कर एक किरकेटर नहीं है वह किरकेट के भगवान है यानि कि दोस्तों किसी भी चीज को जो जो हम बढ़ा चढ़ा कर कहते तो उसे हम क्या कहते है प्रिशियेशी डेफिनेशन कहते हैं और इसमें से कोश्चन आया है दोस्तों ये देखें ये कोश्चन है निमलिखित परिभासा की प्रकर्टी निर्धारित कीजिए भुरुन हत्या का अर्थ निर्दोस लोगों की निर्मम हत्या है अब देखिए अगर हम भुरुन हत्या का डिक्सिनरी के अंदर सभी जो बच्चा है उसेने तो जनम ही नहीं लिया तो वह अभी लोग यानि की बड़ा आदमी नहीं बना आ तो यह जो धैसेन से दोस्तों यह अपने अपने लिप से बनाई है भावना में बहै कर तो इसे हम क्या कहेंगे दोस्तों विश्वास सुत पादक डैफिनेसं कहे तो इस तरीके से दोस्तों आप बिल्कुल आसानी से definition कर शकते हैं और इन में से कोई भी कोशन आता है तो आपको किसी भी तरह से confusion होने की जरूरत नहीं है और आगे दोस्तों हमारे पास theoretical definition अब देखिए इसके अंदर क्या होता है इस तरह की परिभासा में हम किसी भी वस्तु चीज को विग्यानिक तरीके से परिभासित करने की कोशिस करते हैं अब देखिए हमारे पास कई चीजे हो सकती है जिनको हम normal परिभासा में कुछ कहें विग्यानिक तरीके से कुछ कहेंगे और शमाजिक तरीके से उसको हम कुछ और कहेंगी जैसे कि यहाँ पर एक example लेके सलते हैं जैसे जल को हम समानने भासा में पानी कहते हैं लेकिन विग्यानिक रूप से उसको हम H2O कहेंगे दोस्तों तो इस तरीके से यानि कि ऐसी कोई भी परिभासत जिसको हम scientific रूप से define करें तो उसे क्या कहेंगे theoretical definition उसे कहां जाएगा तो इस तरीके से दोस्तों यह type of definition मैं आसा करता हूँ आपको सभी definition समझ में आ गई होगी और दोस्तों अगर किसी भी दोस्त का कोई सवाल जवाब है तो आप हमसे पूछ सकते हैं कमेंट वोक्स के जरीए और अगर आपको हमारी वीडियो रियल में अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए शे पानी से देख सके हैं थैंक्यू दोस्ता हूँ